Hello dear students, you are welcome to another class of transformation. दोस्तों आज आपके सामने removal of too, यानी कि किसी वाक्य में टी डबल ओ टू आता है तो उसे कैसे हटाते हैं और बिना अर्थ बदले। कंडीशन तो वही है हमेशा कि ट्रांसफॉर्मेशन में अगर एक सेंटेंस के बदले आप दूसरा सेंटेंस लिखते हैं तो दोस्तों मीनिंग का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। तो आपके सामने स्क्रीन पर है transformation removal of too headline है और टाइप वन है the tea is too hot. और यहाँ पर टू का मतलब है, यहाँ टू का अर्थ है ज़रूरत से ज़्यादा। तो अगर इसको हम ट्रांसफॉर्मेशन के तहत ले जाते हैं तो इसका एक बनता है, पहले हम लोग फंडा लिख देते हैं, यहाँ टू बराबर हम लोग लिखते हैं beyond proper limit, beyond proper limit लिखते हैं। तो ऐसे में हो जाएगा द टी इज हॉट को हम पहले लेंगे एडजेक्टिव को और फिर जोड़ देंगे beyond proper limit, beyond proper limit. तो आपका बिना मीनिंग बदले ये सेंटेंस ट्रांसफॉर्म हो जाएगा और हिंदी होगा चाय बहुत ज़्यादा गर्म है या चाय ज़रूरत से ज़्यादा गर्म है या चाय उचित सीमा से ज़्यादा गर्म है। चाय उचित सीमा से ज़्यादा गर्म है, लिमिट से ज़्यादा गर्म है और चाय ज़रूरत से ज़्यादा गर्म है, एक ही बात आ जाएगी। और एक और इसका चेंज होता है जब हम लिखते हैं द टी इज, अब क्या करेंगे हम हॉट को कॉम्परेटिव डिग्री में डालेंगे तो हो जाएगा हॉटर, फिर अपने से जोड़ेंगे देन और फिर इट इसलिए लेंगे क्योंकि जो सब्जेक्ट है आपका वो टी है, then it should, then it should be. इसका भी वही मीनिंग है कि चाय जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा गर्म है, अर्थात चाय एक सीमा से ज़्यादा गर्म है अथवा चाय ज़रूरत से ज़्यादा गर्म है। तो ऐसे सेंटेंस का आपने एक ये लिखा, दूसरा ये है और तीसरा ये है। अब इसको हम प्रैक्टिस में डालेंगे, एक और सेंटेंस के थ्रू इसको देखेंगे और आप चेक करिए कि क्या आप इसमें कंफर्टेबल हैं। जैसे एक सेंटेंस मैंने लिखा, He is too aggressive, वह ज़रूरत से ज़्यादा अग्रेसिव है यानी आक्रामक है या बहुत गुस्से में रहता है। He is too aggressive, aggressive मतलब गुस्से में रहने वाला, तो बहुत ज़्यादा गुस्से में रहने वाला। एक तो ये हो गया, दूसरा आपका क्या हो जाएगा, ही इज, आप पहले अग्रेसिव को ले लेंगे फिर जोड़ देंगे beyond proper limit, beyond proper limit. और तीसरा क्या बनाएंगे इसका, he is comparative degree aggressive का बनेगा मोर लगा के, तो मोर अग्रेसिव देन, अब यहाँ पे इट नहीं आएगा, ही के चलते यहाँ पे ही आएगा, देन ही शुड बी। और हिंदी क्या हो गया कि वह बहुत ज़रूरत से ज़्यादा आक्रामक है या वह एक निश्चित सीमा से, प्रॉपर सीमा से ज़्यादा आक्रामक है, या फिर जितना आक्रामक होना चाहिए उससे ज़्यादा आक्रामक है। इस तरीके से आप टू का रिमूवल करते हैं, टू को हटाते हैं। अभी इसमें एक पॉइंट और मैं दिखाता हूँ, एक और सेंटेंस ले लेता हूँ। पहला लिखा हमने शी इज टू लेजी या ही शी इज टू, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ she is too careless, she is too careless. अब इसका हम लोग दूसरा क्या लिखेंगे, she is careless beyond proper limit, she is careless beyond proper limit. और तीसरा क्या लिखेंगे बच्चों, she is careless than, यहाँ मोर लगेगा बेटा, मोर कॉम्परेटिव डिग्री बनाएंगे ना, she is more careless than she should be. इस तरीके से आप टू का रिमूवल करते हैं, यानी टू हटाते हैं और उसके बदले या तो बियॉन्ड प्रॉपर लिमिट लेते हैं, या फिर तीसरे सेंटेंस में हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉम्परेटिव डिग्री बना रहे हैं एडजेक्टिव की, फिर देन लगा रहे हैं, फिर सब्जेक्ट को रिपीट कर रहे हैं, फिर शुड बी जोड़ दे रहे हैं। तो इस फंडे को जरूर ध्यान रखिएगा, तो आप तीसरा वाला भी आराम से चेंज कर लोगे। अब चलते हैं दोस्तों, अभी removal of too में टाइप टू भी है और फिर टाइप थ्री है। तो टाइप टू और भी आसान है, दिखाता हूँ कैसे है टाइप टू। टाइप टू ये एक्टिव है, अभी इसका मतलब समझ जाएंगे आप जब टाइप टू और टाइप थ्री पढ़ेंगे। जैसे she is too weak to buy, she is too weak to walk, बस इतना लिखते थे, she is too weak to walk, ये आपने लिख दिया। और इसमें ये जो टू है वो और एक टू ये, इसको क्या करना है, तो जो पहला टू होता है दोस्त, इसके बदले वाक्य में ये तो हो गया एक वाक्य, इसका दूसरा कैसे बदलेगा, तो टू के बदले तो आपको सिर्फ सो लिख देना है। और जो दूसरा वाला टू है एक्टिव सेंटेंस में क्या करना है, उसके बदले दैट लिखना है, सब्जेक्ट को रिपीट करना है, और वाक्य अगर प्रेजेंट में हो तो कैन नॉट, और वाक्य यहाँ अगर प्रेजेंट है तो कैन नॉट, अगर पास्ट है तो कुड नॉट।
प्लस जो भी शेष है उसको जोड़ देना है। यानी इस टू के बदले आपको इतना एक्ट परफॉर्म करना है, इसके बदले सो लिखना है और इसके बदले इतना आपको करना है। अभी प्रैक्टिकली करेंगे तो और भी आसान हो जाएगा। जैसे दूसरा मैं बना रहा हूँ बिना मीनिंग चेंज किए, she is so weak that, that लिखा मैंने, सब्जेक्ट रिपीट करना है तो शी प्रेजेंट में होने के कारण कैन नॉट, और शेष क्या बचा है इसमें टू के बाद वॉक, तो आपने वॉक जोड़ दिया, चेंज हो गया। वह इतनी कमज़ोर है कि चल नहीं सकती। दोनों का एक ही अर्थ है, दोनों का एक ही सेंस है। वह इतनी कमज़ोर है कि चल नहीं सकती है। इसका भी यही सेंस होगा। दोनों वाक्यों का बेटा सेम सेंस आपका निकल के आएगा। अब हम इसके एक दो एग्जाम्पल और लेते हैं। जैसे he is too poor to buy books. अगर हम इसको टू को देखें तो सो लिखना है और इस टू के बदले क्या करना आप ध्यान से देखिएगा। ही इज, इस टू के बदले हमने सो लिखा, सो पुअर, वह इतना गरीब है। फिर इस टू के बदले पहले हमने दैट लगाया, सब्जेक्ट रिपीट किया तो दैट ही प्रेजेंट होने के कारण कैन नॉट या कांट भी लिख सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ही कांट, और बाकी का बचा वाक्य जोड़ना है तो बाई बुक्स। और हिंदी क्या आ गया, वह इतना गरीब है कि किताबें नहीं खरीद सकता है। अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। She was too careful to make mistakes.
इसका चेंज करेंगे तो होगा she was so careful that, subject repeat करेंगे शी, ये पास्ट में होने के कारण कुड नॉट मेक मिस्टेक्स। तो आपने यहाँ वॉच के चलते ध्यान क्या दिया, कुड नॉट का ध्यान दिया, और जब प्रेजेंट था तो कैन नॉट का ध्यान दिया था। बाकी का सेम प्रोसेस है। वह इतनी सावधान थी कि गलतियाँ नहीं कर सकती थी। वह इतनी सावधान थी कि गलतियाँ नहीं कर सकती थी। अब देखते हैं टाइप थ्री क्या है इसमें। टाइप थ्री देखें, ये पैसिव होता है, आधा भाग इसका अभी दिखाते हैं वो पैसिव क्या है। जैसे the box is too heavy to lift. अब चूंकि सब्जेक्ट आपका बॉक्स है और लिफ्ट क्रिया किस पे हो रही है, बॉक्स पर, तो इतना भाग पैसिव में जाएगा आपका। क्या पैसिव में जाएगा देखना जरा। द बॉक्स इज, पहला टू तो सो में कन्वर्ट हो गया, so heavy that, subject repeat करेंगे तो चूंकि नाउन के बदले प्रोनाउन लेते हैं तो यहाँ इट हो जाएगा सिंगुलर होने पे। चूंकि निर्जीव सिंगुलर होता तो सब्जेक्ट इट, कैन नॉट को भी लेंगे चूंकि प्रेजेंट है, इट कांट। अब लिफ्ट सीधा नहीं जोड़ना है, चूंकि इतना भाग पैसिव करना है तो बी लिफ्टेड करना पड़ेगा आपको, बी लिफ्टेड। क्यों? क्योंकि ये जो क्रिया है वो बॉक्स पे हो रही है, करने वाला तो कोई और है। तो जब सब्जेक्ट स्वयं क्रिया नहीं करता बल्कि सब्जेक्ट पर क्रिया होती है तो उस क्रिया को पैसिव में लिखा जाता है। तो बात मैं बार बार बोल रहा हूँ कि नाउन प्रोनाउन के बाद अगर क्रिया है, ये क्रिया अगर इस पर हो रही है तो ये पैसिव है, और नाउन प्रोनाउन क्रिया कर रहा है तो एक्टिव है। तो टाइप टू एक्टिव था, वहाँ सब्जेक्ट क्रिया कर रहा था। टाइप थ्री जो है वो पैसिव है क्योंकि वहाँ सब्जेक्ट पर क्रिया हो रही है। जैसे लिफ्ट क्रिया जो है किस पर हो रही है, बॉक्स पे। थोड़ा सा ध्यान रखना, बस इतना ही अंतर है और कोई अंतर नहीं। मैं आपको एक एग्जाम्पल से और कंफर्म करा देता हूँ कि ये अंतर क्या है।
देख लें जरा एक और एग्जाम्पल। The problem was too difficult to solve. अब यहाँ पे जाइए आप चेंज करते हुए, the problem was so difficult that, problem subject है तो दैट के बदले, सॉरी सब्जेक्ट के बदले यहाँ पे इट आएगा, इट। अब चूंकि पास्ट है तो कैन की जगह कुड नॉट, और चूंकि ये सॉल्व क्रिया सब प्रॉब्लम पे हो रही है, सॉल्व करने वाला तो कोई इंसान होगा, यहाँ पे पैसिव स्ट्रक्चर है तो होगा it could not be solved. तो कुल मिला के जब पैसिव होगा तो एक चीज़ सामने आई है, वो क्या है कि जो टू के बाद क्रिया होगी है ना, उसमें टू तो छूटेगा, तो इसके बदले हमें बी क्रिया का थर्ड फॉर्म लिखना पड़ेगा। और पैसिव कब होगा, वही फंडा है कि नाउन प्रोनाउन के बाद जो क्रिया है अगर वो इस पर हो रही है तो पैसिव है, अगर ये कर रहा है तो एक्टिव है। तो टाइप टू में एक्टिव था और टाइप थ्री में पैसिव था। ये था removal of too. दोस्तों अगला जो हम एक छोटा वीडियो बनाएंगे वो होगा इंटरचेंज ऑफ डिग्रीज। इसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन ख़त्म हो जाएगा। फिर आपको जो आगे वीडियोस मिलेंगे वो ग्रामर के टॉपिक्स तो पूरे हो चुके हैं, लेकिन अभी वीडियोस और मिलेंगे, जैसे कि कुछ चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी हम लोग हल करते रहेंगे और साथ में कुछ वोकैब का कंटेंट भी आपके साथ ऐड करेंगे। दोस्तों वीडियोस का इंतज़ार करना, क्योंकि मेन, अ, टोटल टॉपिक्स हमारे हो चुके थे इसलिए थोड़ा सा गैप कर रहा हूँ वीडियोस में, लेकिन आप रिवीजन अच्छा करते आइए तो फिर क्वेश्चन सीरीज भी लेके आएंगे जिसमें आपको नाउन का, प्रोनाउन का, एडजेक्टिव का, वर्ब का, एडवर्ब का, काफ़ी क्वेश्चंस आपके साथ दिखाएंगे। कुछ क्वेश्चंस तो हम पिछले वर्षों के जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने दिए उनको भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मॉक टेस्ट लगातार हम यूट्यूब के माध्यम से लेके आ रहे हैं, वो भी आप ही लोगों के लिए हैं, क्योंकि जो हमारे साथ जुड़े हैं हमारी पूरी कोशिश उन्हीं के लिए है। newspaper reading उन्हीं के लिए है, मॉक टेस्ट उन्हीं के लिए है, वोकैब मॉक टेस्ट उन्हीं के लिए है। तो हमारे यूट्यूब चैनल से ज़रूर जुड़े रहिए ईमानदारी से और लगातार हमें फॉलो करिए। Thanks, thanks for watching.